Namaskar Doston, चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी की बौखलाहट जरा देखिए। भाजपा की IT cell की टीम ने अपनी सस्ती एडिटिंग स्किल्स किस तरीके से दिखाई हैं, देखिए जरा। आदि पुरुष के पोस्टर से सैफ अली खान का चेहरा हटाकर Rahul Gandhi का चेहरा लगा दिया है। दोस्तों, ये कलाकारी उस पार्टी की है जो खुद को दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी मानती है, जिसकी भारत जैसे सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में सत्ता है, जो अपने साहेब को विश्वगुरु बताती है। उस पार्टी की हरकतें किसी सस्ते बेरोजगार ट्रोलर से ज्यादा नहीं है। भाजपा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, अपने ऑफिशियल अकाउंट पर Rahul Gandhi की एक पोस्ट की है। तस्वीर में कैप्शन में लिखा हुआ है, नए जमाने का रावण यहाँ है, वे दुष्ट धर्म और Ram विरोधी है, उसका एकमात्र लक्ष्य देश को बर्बाद करना। वहीं पार्टी ने इस फोटो में उन्हें एक नए जमाने का रावण बताया है। भाजपा ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर जो पोस्ट जारी किया है उसमें राहुल के सात सिर दिखाए गए हैं। इस पर लिखा हुआ है, भारत खतरे में है। तस्वीर के ठीक नीचे बड़े-बड़े अक्षरों में रावण लिखा हुआ है। इसके नीचे अंग्रेजी में अ Congress पार्टी प्रोडक्शन लिखा है, साथ में डायरेक्टेड बाय George Soros लिखा हुआ है। दोस्तों, George Soros एक अमेरिकी व्यापारी और एक फाइनेंसर हैं जो कि प्रधानमंत्री narendra modi के एक मुखर आलोचक भी हैं। वो तमाम मानवाधिकार के मुद्दों पर खुलकर बात करते रहते हैं, खुलकर बोलते रहते हैं, जिसकी वजह से भाजपा उन्हें भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलने और भारत विरोधी होने का आरोप लगाती है। अब इन्हीं को Rahul Gandhi का डायरेक्टर भी बता रही है भाजपा। दोस्तों सोचिए, एक तरफ भाजपा Rahul Gandhi को रावण बताती है, दूसरी तरफ ये कह रही है कि भारत खतरे में है। दोस्तों, रावण तो लंका का शासक था, लेकिन भारत का शासक कौन है? भारत में तो मोदी सरकार है, मोदी जी का शासन है। राहुल तो सिर्फ एक विपक्षी नेता है। ऐसे में देश को राहुल से खतरा कैसे हो सकता है? देश मोदी जी के हाथों में है, मोदी सरकार के हाथों में है, तो फिर खतरा राहुल से कैसे? कहीं ऐसा तो नहीं है कि अब भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि अब सत्ता हाथों से जाने वाली है। हालांकि भाजपा की इस हरकत के लिए जनता ने ही उन्हें जवाब दे दिया है। जनता क्या कह रही है जरा देखिए। Congress सांसद इमरान प्रतापगढ़ी ने कहा है कि Rahul Gandhi से बड़ा शिव भक्त कौन होगा, ऐसे व्यक्ति को आप एंटी धर्म कहेंगे? सुनिए क्या कह रहे हैं इमरान प्रतापगढ़ी।
लगता है कि राहुल जी से बड़ा शिव भक्त इस देश में कौन होगा। उनकी पूरी दार्शनिकता, उनकी पूरी फिलॉसफी शिव जी के करीब है। वो हमेशा इस बात को कहते हैं कि मैं शिव के दर्शन में विश्वास रखता हूं। आप ऐसे व्यक्ति को एंटी धर्मा कहेंगे?
भाजपा के इस पोस्ट पर गुरुजी ने रिप्लाई करते हुए लिखा है, रावण में लाख बुराइयां थी, लेकिन उसने कभी अपनी प्रजा से यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाने को नहीं कहा था। प्रोफेसर शेख सिद्दीकी कह रहे हैं, वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है और एक नेता को ट्रोल कर रहे हैं अपने ऑफिशियल अकाउंट से। narendra modi के पैरोडी अकाउंट से कमेंट आया है कि क्या आपको नहीं पता कि रावण एक हिंदू था और बहुत बड़ा शिव भक्त भी था। इसके अलावा शिल्पी परिहार कह रही हैं कि Rahul Gandhi जी ने खुद को महादेव भक्त क्या बताया, भाजपाइयों को तो रावण दिखने लगे। अरे मूर्खों, देश के करोड़ों सनातनी महादेव भक्त हैं, क्या BJP सबको रावण कहेगी? वहीं अभिषेक गोयल कहते हैं कि रावण एक परम भगवान शिव भक्त, उद्गम राजनीतिज्ञ, महाप्रतापी, महापराक्रमी योद्धा, अत्यंत बलशाली, शास्त्रों का प्रखर ज्ञाता, प्रकांड विद्वान, पंडित एवं महाज्ञानी था। दोस्तों, इसी तरह के कई और लोगों ने भाजपा की सस्ती ट्रोलिंग की किरकिरी की है, लेकिन जनता Rahul Gandhi को लगातार कई दिनों से देख रही है। बीते कई दिनों से Rahul Gandhi जनता की जरूरतों को, उनकी परेशानियों को समझने की कोशिश भी कर रहे हैं। चाहे राहुल की भारत जोड़ो यात्रा रही हो या फिर उनकी चुनावी रैलियां या फिर जनता के बीच में कोई आम दौरा ही क्यों ना हो, उनको हर जगह जनता का सपोर्ट मिल रहा है। उनकी रैलियों में लाखों की तादाद में लोग उमड़ कर आ रहे हैं। ऐसे में भाजपा को अब डर सताने लगा है कि कहीं यही सपोर्ट अगर जनता ने चुनाव में भी Rahul Gandhi को दे दिया तो उनका क्या होगा। इसीलिए भाजपा अब साम दाम दंड भेद हर कोशिश कर रही है अपनी पकड़ मजबूत करने की। आप भाजपा की इस सस्ती ट्रोलिंग के बारे में क्या कहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर अपनी राय जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।